हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा मैथ्स का चैप्टर 16 करेंगे, जो है Quadrilaterals। ये जो चैप्टर है पहले हम इसका कंसेप्ट समझेंगे, तो ये वीडियो आप जरूर देखो, तभी आपका कंसेप्ट क्लियर होगा Quadrilateral को लेके। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो Quadrilateral होता क्या है। देखो एक क्लोज फिगर जिसके चार साइड होते हो उसको हम Quadrilateral बोलते हैं। मैं आपको यहाँ पे क-, बना, बना के दिखाता हूँ। देखो ये एक समझ लो एक फिगर है, ठीक है, ये एक फिगर है। ओके, चलो इसको हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी। तो देखो ये क्लोज फिगर है, क्लोज मतलब बंद फिगर है ये एक, और इसके कितने साइड है देखो साइड, एक ये साइड हो गया, दूसरा साइड ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया, चार साइड है। ठीक है, एक क्लोज, एक बंद फिगर जिसके चार साइड हो उसको हम Quadrilateral बोलते हैं। ओके, वो फिगर देखो ऐसा भी हो सकता है, जरूरी नहीं ऐसे ही रहे। ये देखो मैंने एक फिगर ऐसा भी बना दिया, समझ लो। ओके, ये क्या है, एक क्लोज फिगर है, क्लोज है, साइड कितने हैं देखो, एक साइड ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, ठीक है, चार साइड। तो ये भी क्या हो गया Quadrilateral। अब इसको भी आप नाम चाहो तो दे सकते हो P Q R S, side ऐसे भी हो सकता है। ओके, कैसे भी साइड हो सकता है, ये सिमिलर ही लग रहा है दोनों। इसको हम ना-, नाम दे देते हैं, अ, D E F G. Okay, समझ गए आप। मतलब कि Quadrilateral होने के लिए आपको शेप से मतलब नहीं है, वो कैसा भी शेप हो, बस वो एक क्लोज शेप, क्लोज फिगर हो और इसके चार साइड होने चाहिए। कितने? चार, इस तरीके से। ओके, अब मैं एक और आपका ex-, आपको एग्जांपल देता हूँ। अब समझ लो मैंने एक क्लोज फिगर बनाया, ओके, ये क्लोज फिगर बनाया, यहाँ पे ए बी सी डी, देखो ये आप देख रहे हो क्लोज फिगर है, साइड कितने हैं, एक ये साइड, दूसरा ये, तीसरा ये और चौथा ये। देखो ए बी एक, बी सी दो, ए सी तीन, सी डी चार, चार साइड तो है और फिगर क्लोज भी है। क्या ये Quadrilateral है? नहीं है, क्योंकि जो चारों साइड है ना उससे मिलके क्लोज फिगर बनना चाहिए। यहाँ पे तो देखो तीन साइड से मिलके क्लोज फिगर बन रहा है, एक साइड बाहर है, तो मतलब ये Quadrilateral नहीं है। ओके, आप समझ गए। अब हम चलते हैं Quadrilateral के बारे में हम थोड़ा और जानते हैं। अब देखो जो Quadrilateral होता है उसको आप नेम कैसे करोगे, उसका नाम कैसे आप देते हो। देखो नाम देते टाइम आप क्लॉकवाइज जा सकते हो, ओके, या तो एंटी क्लॉकवाइज जा सकते हो। ठीक है, तो देखो आपको कोई एक ही नाम देना है, आप जो, जो जैसा चूज करो नाम देने के लिए वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। पहले हम क्या करते हैं, ये जो हमारा ए बी सी डी है इसको हम पहले एंटी क्लॉकवाइज नाम देते हैं। ओके, एंटी, देखो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, आपकी जो घड़ी रहती है ना, देखो ये घड़ी है हमारी, समझ लो, ओके, ये घड़ी है, तो हमारे घड़ी का जो बड़े बड़ा वाला जो कांटा है, सुई, कोई भी कांटा ले लो, वो किस तरीके से घूमती है? ऐसे, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं क्लॉकवाइज। घड़ी का कांटा जिस डायरेक्शन में घूमता है उसको हम बोलते हैं क्लॉकवाइज, और उल्टे डायरेक्शन को हम बोलते हैं एंटी क्लॉकवाइज। समझ गया? तो हम पहले क्या करेंगे, इसको एंटी क्लॉकवाइज नाम देते हैं। अब देखो ये Quadrilateral को आप कैसे नाम दे सकते हो। देखो आप अगर लिखना चाहो तो आप लिखोगे Quadrilateral, quadrilateral A B C D. ये हम पहला क्या कर रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज नाम दे रहे हैं, ए बी सी डी। तो हम यहाँ पे लिखते हैं ए बी सी डी। लेकिन एक बात बताओ, इतना लंबा लिखने की मेहनत क्यों करना है, हमें Quadrilateral पूरा क्यों लिखना है? तो इसका एक शॉर्ट फॉर्म है। देखो ये आप ये सिंबल यूज कर सकते हो लिखने के लिए। ये इतना बड़ा लिखने के बजाय आप ये सिंबल यूज करो तो इसका मतलब यही होता है Quadrilateral. तो हम चलो इसको हटा के हम क्या करते हैं, सिंबल लिख देते हैं यहाँ पर Quadrilateral A B C D. तो यहाँ पे देखो आप कैसे दे सकते हो नाम अगला, बी सी डी ए। बस देखो आप नाम कोई भी वर्टेक्स से स्टार्ट करके दे सकते हो, ठीक है। सिर्फ आपको करना क्या है, क्लॉकवाइज जाना है तो एंटी क्लॉकवाइज। तो हम यहाँ पे अगला नाम कैसे दे सकते हैं, यहाँ पर देखो हम दे सकते हैं Quadrilateral B C D A. तो हम यहाँ पे लिखते हैं बी सी डी ए, या तो अगर आपको चाहिए तो आप ऐसे भी दे सकते हो सी डी ए बी, यहाँ से भी आप स्टार्ट कर सकते हो एंटी क्लॉकवाइज जाके, तो Quadrilateral C D A B, या तो आप दे सकते हो Quadrilateral D A B C, ऐसे भी आप नाम से दे सकते हो डी ए बी सी। देखो ये सब में से कोई आपको एक ही नाम देना है, ओके। मैं आपको बता रहा हूं किस तरीके से आप नाम दे सकते हो। कोई भी एक आपको नाम देना है, आप कहीं से भी स्टार्ट करो, बी से स्टार्ट करो नाम देना है तो सी से या तो डी से या तो ए से। आपको सिर्फ ध्यान में रखना है या तो क्लॉकवाइज जाओ या तो एंटी क्लॉकवाइज जाओ। अब देखो अगर आप चाहो तो ए बी सी डी नाम दे दो। अगर कोई आपसे पूछेगा ये Quadrilateral का नाम क्या है, आप बोलो ए बी सी डी, खत्म। या तो आप बोल सकते हो सी डी ए बी। अगर अगर आपको डी से स्टार्ट करना है तो आप बोल सकते हो डी ए बी सी। ऐसे आप अलग-अलग नाम दे सकते हो, ठीक है। आपको कोई एक ही नाम बताना है क्योंकि Quadrilateral, Quadrilateral का कोई एक ही नाम आपको देना है। ये अलग-अलग तरीके से आप बता सकते हो नाम, ओके, क्लियर। ये हमने कैसे देखा है, हमने ये एंटी क्लॉकवाइज देखा है, मतलब कि जो, जो हमारे घड़ी का कांटा रहता है जो उल्टा चलता है उसके हिसाब से देखा हमने। अब हम देखेंगे क्लॉकवाइज नाम कैसे देंगे, वो आपको टेक्स्ट बुक में दिया गया है। देखो यहाँ पे हमने जो Quadrilateral का नाम दिए हैं सब क्लॉकवाइज दिए हैं। तो कैसे देखो Quadrilateral की जगह हमने ये सीखा है कि हम ये सिंबल यूज कर सकते हैं, इतना लंबा हमें लिखने की जरूरत नहीं है। तो देखो अभी यहाँ पे क्लॉकवाइज कैसे नाम दिया गया है, सबसे पहले देखो क्लॉकवाइज मतलब कैसे, घड़ी की सुई, जो घड़ी का कांटा है ऐसे चलता है ना, तो इसको ही हम बोलते हैं क्लॉकवाइज। तो देखो हम क्लॉकवाइज अब नाम देंगे। पहला क्या है देखो, Quadrilateral, ये साइन बनाना है आपको ए डी सी बी, या तो आप ये दे सकते हो ए डी सी बी। दूसरा Quadrilateral D C B A, आप या तो ए से स्टार्ट करो या तो अगर आप डी से स्टार्ट करना चाहते हो यहाँ से करो। ओके, देखो Quadrilateral D C B A, अगर आपको सी से स्टार्ट करना है तो यहाँ से करो, तो यहाँ से कैसे दोगे, अगर क्लॉकवाइज आपको जाना है तो सी बी ए डी, ठीक है, Quadrilateral C B A D, ठीक है। एक और बचता है देखो यहाँ पर, अभी अगर आप बी से स्टार्ट करना चाहते हो तो बी से स्टार्ट कर दो, कैसे रहेगा Quadrilateral B A D C, तो देखो B A D C, clear. इस तरीके से आप अलग-अलग नाम दे सकते हो Quadrilateral के। ओके, आप समझ गए हो। देखो यहाँ पर बोल रहे हैं write the names of this quadrilateral starting any vertex and going anti clockwise around the figure. यहाँ पर देखो आपको बोले थे इन्होंने क्लॉकवाइज करके हमें बताया था, एंटी क्लॉकवाइज हमें लिखना था, तो हमने देख चुके ऑलरेडी एंटी क्लॉकवाइज कैसे लिखते हैं। ओके, समझ गए आप। अब चलते हैं हम अगले पेज पर। हम अब देखने वाले हैं Quadrilateral के साइड्स, एंगल्स और, अ, डायगोनल, सब के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सब आपको क्लियर होगा, टेंशन मत लो, हम स्लो स्लो धीरे धीरे सब कुछ करेंगे। अभी देखो सबसे पहले क्या है, adjacent sides of a quadrilateral. Side आपको मालूम है क्या होता है, देखो ये B C, C D, A D, A B, ये सब साइड होते हैं, ठीक है। और देखो एडजेसेंट साइड क्या होता है, एडजेसेंट साइड मतलब कि बाजू वाला साइड, ओके, बाजू वाला साइड, ठीक है। और देखो, देखो ए बी है, इसके बाजू वाला कौन रहेगा, ए बी के बाजू वाला बी सी है, ए डी है, इसके पास दो दो बाजू वाले साइड है, ओके, मतलब कि बाजू वाला साइड। और देखो एक और बात, जो एडजेसेंट साइड होता है ना, इनमें एक कॉमन वर्टेक्स होता है। जो एडजेसेंट साइड आप लिखोगे ना तो उनका एक कॉमन वर्टेक्स होता है, मतलब कि वर्टेक्स क्या होता है, ए इसको हम वर्टेक्स बोलते हैं, बी इसको हम वर्टेक्स बोलते हैं, सी इसको हम वर्टेक्स बोलते हैं, डी इसको वर्टेक्स बोलते हैं। तो अगर आप एडजेसेंट साइड लिखोगे ना तो दोनों साइड के पास एक कॉमन वर्टेक्स रहेगा। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, साइड ए बी का एडजेसेंट साइड कौन सा है, साइड ए डी। तो देखो साइड ए डी और साइड ए बी के पास कॉमन वर्टेक्स कौन सा है, ए कॉमन है ना दोनों के पास, side A B side A D, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम एडजेसेंट साइड्स। तो हम यहाँ पर लिखते हैं अभी एडजेसेंट साइड, हम यहाँ पर देखो लिखने बोला गया है, तो पहला क्या रहेगा आपका, साइड ए बी, इसका हमारा एडजेसेंट साइड कौन सा है, साइड ए डी, यहाँ पे हम लिख देते हैं साइड ए डी, ओके। देखो यहाँ पे कॉमन वर्टेक्स एक आ रहा है ना, side A B side A D, एक, एक कॉमन है। अब अगला लिखते हैं साइड ए बी, इसका भी देखो एक कॉमन, ये एडजेसेंट साइड क्या आएगा, side B C. Side A B का एक और एडजेसेंट साइड है साइड बी सी, यहाँ भी देखो कॉमन वर्टेक्स बी आ रहा है और ये दोनों एक दूसरे के आजू बाजू में है, ठीक है। एडजेसेंट साइड मतलब बाजू वाला, आजू बाजू वाला, ओके। तो हम यहाँ पर दूसरा लिख सकते हैं साइड ए बी, इसका एडजेसेंट हम क्या लिख सकते हैं, साइड बी सी। ओके, अब देखो, अब हम थर्ड देखते हैं। थर्ड में हम क्या लिख सकते हैं, अब ये साइड बी सी, इसका एक एडजेसेंट साइड एक और है, कौन सा रहेगा वो देखते हैं। साइड बी सी का एडजेसेंट साइड कौन सा होगा आप बताओ, बाजू वाला साइड सी डी, ठीक है, side C D. A B तो हमने लिख दिया है, अब इसका एक और जो एडजेसेंट साइड है वो है साइड सी डी। यहाँ पर देखो सी कॉमन आ रहा है ना, देखो कॉमन वर्टेक्स आ रहा है ना सी, तो इसके लिए आप बोल सकते हो साइड बी सी का एडजेसेंट है साइड सी डी। तो लिखते हैं हमारा अभी अगला जो एडजेसेंट साइड है साइड बी सी, इसका adjacent side C D, side C D. क्यों? क्योंकि देखो दोनों एक दूसरे के आजू बाजू है और दोनों के पास एक कॉमन वर्टेक्स है। क्लियर? अब चलते हैं, कॉमन वर्टेक्स जरूरी आपको देखना है कॉमन वर्टेक्स है क्या। अगर कॉमन वर्टेक्स रहा तो ही वो एडजेसेंट साइड्स होता है। अगर आपको जानना है आप मिस्टेक कर रहे हो नहीं तो चेक करना कि दोनों के पास कॉमन वर्टेक्स है या नहीं। क्लियर? अब चलते हैं हमारे अगले साइड की तरफ, साइड सी डी। तो साइड सी डी का तो एक है, हमें एडजेसेंट साइड मिला है बी सी है। अब दूसरा कौन सा रहेगा साइड सी डी का, क्योंकि हर साइड के पास दो दो एडजेसेंट साइड्स रहते हैं। ओके, तो देखो साइड सी डी का कौन सा रहेगा, कौन सा रहेगा बताओ, साइड ए डी, या आप बोल सकते हो साइड डी ए। ओके, तो देखो ये जो है साइड सी डी का एडजेसेंट साइड से बाजू वाला साइड, साइड डी ए, दोनों के पास डी क्या है, कॉमन है। ओके, कॉमन वर्टेक्स है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हो साइड सी डी का एडजेसेंट है साइड डी ए। इस तरीके से आपको एग्जाम में लिखना रहेगा अगर आपको एडजेसेंट साइड्स पूछे गए। क्लियर हो गया एडजेसेंट साइड कैसे लिखते हैं, क्या होता है। ओके, चलो अभी आगे बढ़ते हैं। अभी देखो हम पढ़ने वाले हैं opposite sides of a quadrilateral. Opposite side क्या होता है, देखो अपोजिट, अपोजिट साइड मतलब कि उल्टे तरफ वाला, सामने वाला आप बोल सकते हो। अब समझ लो अगर मैंने यहाँ पे एक कुछ ऐसी लाइन ड्रॉ की है तो इसके अपोजिट में आप लाइन कैसे ड्रॉ करोगे, यहाँ पे तो नहीं करोगे ना, यहाँ पे करोगे तो, तो साइड में हो जाएगा, ये तो एडजेसेंट हो जाएगा। अपोजिट मतलब उसके सामने वाला, ये है इसके अपोजिट उसके सामने वाला रहेगा, बाजू वाला नहीं रहेगा। क्लियर? मतलब कि ये अगर हमारा साइड है तो इसका अपोजिट कौन सा रहेगा, ये, ये नहीं रहेगा, तो दोनों बाजू वाला हो गया, इसके सामने वाला ये होता है अपोजिट साइड। ठीक है, उसके सामने वाला साइड अपोजिट साइड होता है। क्लियर हो गया? अपोजिट साइड क्या होता है, और अपोजिट साइड में कोई भी कॉमन वर्टेक्स नहीं होता है। एडजेसेंट साइड में क्या होता है, एक कॉमन वर्टेक्स होता है दोनों साइड के पास, अपोजिट में कॉमन वर्टेक्स नहीं होता है। सिंपली आप समझ लो सामने वाला जो साइड रहता है उसके सामने वाला वो अपोजिट साइड रहता है। क्लियर? चलो लिखते हैं। अब यहां पर देखो हमें पेयर ऑफ अपोजिट साइड लिखने हैं। देखो कोई भी Quadrilateral में चार अपोजिट साइड होते हैं। ठीक है, तो देखो हम यहां पर लिख सकते हैं हमारा पहला अपोजिट साइड कौन सा रहेगा, पेयर ऑफ अपोजिट साइड। तो देखो आप यहां पर पहले लिख सकते हो साइड ए बी। तो देखो हम यहां पर लिखेंगे साइड ए बी इसका बताओ अपोजिट साइड आप क्या लिख सकते हो? मैंने आपको बताया ना अपोजिट साइड क्या होता है, बताओ। बिल्कुल सही, इसका अपोजिट साइड आएगा इसके सामने वाला। तो इसके सामने वाला साइड कौन सा है? ये और ये नहीं आएगा, ये दोनों बाजू वाला हो जाएगा। इसके सामने वाला ये है, तो मतलब साइड डी सी ये है इसका अपोजिट साइड। क्लियर? तो चलो हम लिखते हैं यहाँ पे साइड डी सी। ओके, ये इसका अपोजिट साइड हो गया। अब अगला लेते हैं साइड ए डी, ये लिखते हैं हम यहाँ पर साइड ए डी। इसका अपोजिट साइड कौन सा रहेगा बताओ? इसके सामने वाला, तो इसके सामने वाला कौन सा है? ये है, तो साइड बी सी, इसका अपोजिट है ये वाला, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं साइड बी सी। क्लियर? समझ गए कैसे आपको लिखना है? ओके, अब देखो एक बात यहां पर आपको बोलिए जो मैंने बताया आपको कि जो opposite sides of a quadrilateral है इनका कोई भी कॉमन वर्टेक्स नहीं होता है। ये तो हमने देखा कुछ भी इसमें कॉमन आ रहा है क्या? देखो ए बी इसके पास है, इसके पास डी सी है, दोनों अपोजिट वाले, तो इनके पास कॉमन कुछ भी नहीं है। ये देखो अब दूसरा वाला क्या है, साइड ए डी, इसका अपोजिट है साइड बी सी, ए डी का अपोजिट है बी सी, इसमें भी कुछ भी कॉमन नहीं है। ओके क्लियर? आई होप आप समझ गए होगे, इतना समझाने की जरूरत भी नहीं है, आप स्मार्ट हो। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो अभी क्या आ रहा है, adjacent angles of a quadrilateral. अब देखो एडजेसेंट एंगल क्या होता है, हमने जैसे एडजेसेंट साइड तो देखा ना, यहाँ पर एडजेसेंट साइड में क्या होता है, कॉमन वर्टेक्स होता है। अब एडजेसेंट एंगल में क्या होता है, एंगल तो आपको मालूम है ना क्या होता है। तो देखो एडजेसेंट एंगल में क्या होता है, इनके पास एक कॉमन साइड रहती है। एडजेसेंट साइड के पास तो कॉमन वर्टेक्स रहता है ना, इनके पास एक कॉमन साइड, कॉमन आर्म जिसको बोलते हैं। यहाँ पर देखो आप देखो क्या लिखा हुआ है, the angles of a quadrilateral which have one common arm are called adjacent angles of a quadrilateral. देखो वन कॉमन आर्म मतलब कि एक कॉमन साइड रहती है इनके पास, तो उसको बोलते हैं हम angle of adjacent angle of quadrilateral. Clear, समझ गए आप? मैं आपको बताता हूँ एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, आप अच्छे से समझोगे। देखो यहाँ पर एंगल हम लेते हैं पहले, यहाँ पर हम यहाँ पर लेते हैं हमारा पहला angle, angle D E F. देखो हम लिखते हैं यहाँ पर एंगल डी ई एफ, ये हमारा Quadrilateral है ना। देखो डी ई एफ जी ये Quadrilateral है, तो इसमें हम देख रहे हैं एडजेसेंट एंगल्स। तो देखो एंगल डी ई एफ का एडजेसेंट एंगल कौन सा रहेगा बताओ? बाजू वाला एंगल, एडजेसेंट एंगल मतलब बाजू वाला एंगल कौन सा रहेगा? देखो एंगल ई एफ जी, इसके बाजू वाला डी ई एफ, इसके बाजू वाला रहेगा एंगल ई एफ जी। देखो डी ई एफ जो एंगल है वो यहां पर बन रहा है, तो इसके बाजू वाला एंगल ये रहेगा, ठीक है। इसके बाजू में जो दूसरा एंगल बन रहा है यही है, यहां पर तो कोई एंगल आ नहीं रहा है, मतलब इसके बाजू वाला यही रहेगा। तो एंगल डी ई एफ का ये बाजू वाला ई एफ जी रहेगा, तो क्या रहेगा एंगल ई एफ जी। और आप ध्यान दो, इसमें एक कॉमन साइड है। देखो एंगल डी ई एफ के पास ई एफ एक साइड है और एंगल ई एफ जी जो उसके बाजू वाला हमने एंगल लिखा है इसके पास भी ई एफ साइड है। तो दोनों के पास कॉमन साइड है, ई एफ डी ई एफ के पास भी है और ये वाले एंगल ई एफ जी के पास भी ई एफ है। ठीक है, इसको बोलते हैं एक कॉमन आर्म होना एडजेसेंट एंगल के पास। क्लियर, समझ गया? आगे चलते हैं। हमने डी ई एफ का तो लिख दिया, E F G adjacent side है। अब देखो angle E F G, angle E F G, तो देखो इसका बाजू वाला रहेगा एंगल एफ जी डी। समझ गए आप? इसका बाजू वाला कैसे, देखो ई एफ जी ये एक एंगल है, तो इसके बाजू में कौन है, इसके बाजू में ये वाला है ना एफ जी डी, यही आ रहा है ना, उसके बीच में तो कोई एंगल आ नहीं रहा है। ये वाला तो हमने लिख दिया ऑलरेडी, तो हमें दूसरा देखना है, तो देखो ये आ रहा है। ओके, कौन सा है, एंगल एफ जी डी। आप यहाँ पर लिख सकते हो angle F G D. Okay, अब देखो, आप ध्यान से अगर देखोगे एंगल ई एफ जी और एंगल एफ जी डी दोनों में कॉमन आर्म एक आ रहा है, कॉमन साइड एफ जी, दोनों के पास एफ जी है। देखो एंगल ई एफ जी के पास एफ जी है और एंगल एफ जी डी के पास एफ जी है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो कि आपने सही लिखा है या नहीं। ओके, एक कॉमन आर्म एक कॉमन साइड आएगा। अब चलते हैं थर्ड की तरफ। अब हम लिखेंगे एंगल एफ जी डी, कौन सा, एंगल एफ जी डी। तो इसका हम देखते हैं, तो लिखते हैं एंगल एफ जी डी। तो एंगल एफ जी डी का एडजेसेंट एंगल कौन सा रहेगा, तो देखो इसका एडजेसेंट एंगल रहेगा एंगल जी डी ई, क्योंकि देखो ये जो एंगल है इसके बाजू वाला एंगल कौन सा है, यही है, बीच में कोई भी एंगल नहीं आ रहा है, एंगल जी डी ई। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं angle G D E. Clear. अब चलते हैं आगे जो हमारा लास्ट है। देखो Quadrilateral में ना चार आपको एडजेसेंट एंगल मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक है, तो हमें यहाँ पर चार एडजेसेंट एंगल लिखना है। हमने एक पैर लिखा, दूसरा लिखा, तीसरा, अब चौथा लिख रहे हैं। तो चौथा क्या बचा है, अब बचा है G D E. G D E का हमने लिखा नहीं है, तो एंगल जी डी ई, इसका एडजेसेंट एंगल कौन सा आएगा, जी डी ई का बताओ। जी डी ई का एडजेसेंट एंगल रहेगा डी ई एफ। ठीक है, डी ई एफ, क्योंकि इस एंगल का बाजू वाला ये है। तो आप यहां पर लिखो एंगल डी ई एफ। देखो दोनों के पास एक कॉमन साइड है, कौन सा है, जी डी ई, इसके पास डी ई है ये वाले एंगल के पास, और डी ई एफ ये वाले एंगल के पास डी ई है। ठीक है, दोनों के पास D E D E common है। तो इस तरीके से आप लिखते हो adjacent angles of a quadrilateral. समझ गए आप? अब चलते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ। क्या है, यहाँ पर है opposite angles of a quadrilateral. हमने एडजेसेंट एंगल तो देख लिया, अपोजिट एंगल क्या होता है, ये भी अपोजिट साइड की तरह है, सेम। देखो मैंने Quadrilateral ड्रॉ किया, ठीक है, समझ लो ये Quadrilateral है, ओके, इसको नाम दे देते हैं ए बी सी डी। अब मैं अगर आपको बोलूँगा इसमें आप मुझे अपोजिट एंगल बताओ, तो हमने अभी देखा ना एडजेसेंट एंगल क्या होता है, यहाँ पे एक एंगल था, एडजेसेंट एंगल मतलब कि बाजू वाला, ये वाला या तो ये वाला, बाजू वाला, ठीक है। लेकिन मैंने आपको बोला अपोजिट एंगल बताओ, तो आप कैसे बताओगे? क्या ये बाजू वाला बताओगे, ये या ये? नहीं ना, इसके सामने वाला मतलब ये वाला, इसके अपोजिट में सामने वाला, ठीक है, सेम अपोजिट साइड की तरह अपोजिट एंगल होता है, ओके। तो मतलब कि अगर आप देखोगे एंगल डी ए बी, इसका अपोजिट कौन सा होगा, एंगल बी सी डी, सामने वाला, ठीक है। और इन दोनों के पास कॉमन आर्म या बोल सकते हो कॉमन साइड नहीं होगा, जैसे कि इसमें एक कॉमन साइड आ रहा था ना, इसमें नहीं होगा। यही पहचानने का सबसे अच्छा तरीका है आपके पास, ओके। तो देखो हम लिखते हैं यहाँ पे क्या बोले, angle opposite to angle E F G is. अब देखो हमें क्या बोले हैं, जो एंगल ई एफ जी है इसके अपोजिट में कौन सा एंगल है, ये हमें पूछ रहे हैं। तो बताओ आप, आपको कौन सा लग रहा है, एंगल ई एफ जी के अपोजिट में कौन सा है? इसके सामने वाला, ना कि बाजू वाला, ये नहीं ना ये, दोनों बाजू में है, इसके सामने जो अपोजिट में है ये इसका अपोजिट एंगल रहेगा, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा, एंगल ई डी जी या तो जी डी ई, जैसे आप लिखना चाहो। हम लिखते हैं एंगल जी डी ई, चलो हम लिख देते हैं, ठीक है। तो देखो यहां पर एंगल आपका आ जाएगा जी, एंगल जी डी ई। देखो एंगल लिखने में आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं है, चाहे आप ऐसे लिखो चाहे आप ऐसे लिखो, बस खाली आपको नेमिंग करना है अच्छे से, सही से, ओके। तो हमने देख लिया। अब देखते हैं दूसरा हमें क्या पूछा है, angle opposite to angle F G D. क्या बोले, एंगल एफ जी डी जो है कौन सा वाला देखते हैं, एंगल एफ जी डी, इसके अपोजिट वाला हमें पूछ रहे हैं। तो इसके अपोजिट वाला कौन सा रहेगा, क्या ये रहेगा? नहीं, ये तो बाजू वाला है। क्या ये रहेगा? नहीं, ये भी बाजू वाला है। हाँ ये रहेगा, ये इसके अपोजिट में, इसके सामने वाला है। तो कौन सा हो जाएगा, angle D E F. Angle F G D का अपोजिट कौन सा है, एंगल डी ई एफ। समझ गए आप? तो हम यहां पर लिख देते हैं एंगल डी ई एफ, को दिखा नहीं, sorry, angle D E F. इस तरीके से आपको लिखना है। समझ गए आप अपोजिट एंगल कौन सा होता है। अब देखो हम देखने जा रहे हैं डायगोनल्स ऑफ अ Quadrilateral. क्या देखने जा रहे हैं, डायगोनल्स ऑफ अ Quadrilateral. देखो डायगोनल होता क्या है, डायगोनल ना एक Quadrilateral के अपोजिट एंगल को जोड़ता है, उनके वर्टाइसेस को, उनके किसको वर्टाइसेस को जोड़ता है, ठीक है। अभी आप नहीं समझ रहे हो, मैं आपको अच्छे से समझाता हूं। देखो अभी समझ लो मैंने यहाँ पे एक Quadrilateral बनाया, ओके, ये एक समझ लो मैंने Quadrilateral बनाया, इसको हम दे देते हैं नाम एक्स डब्ल्यू एक्स वाई जेड, हमने इसको नाम दे दिया डब्ल्यू एक्स वाई जेड। अब देखो इसका एंगल कौन सा है, एक यहाँ पर एंगल है डब्ल्यू, एक एंगल एक्स, एक एंगल वाई, एक एंगल जेड। डायगोनल क्या करता है, अपोजिट एंगल को जोड़ता है। तो देखो डब्ल्यू का अपोजिट एंगल कौन सा है, क्या एक्स है? नहीं, ये तो बाजू वाला है। जेड ये भी बाजू वाला है, वाई, हाँ डब्ल्यू का अपोजिट वाई है। तो देखो एक लाइन आएगी जो डब्ल्यू और वाई को जोड़ेगी, दोनों वर्टाइसेस को जोड़ेगी, ठीक है, दोनों एंगल को, तो इसको बोलते हैं हम डायगोनल। अपोजिट एंगल के वर्टाइसेस को वो लाइन जोड़ती है, उसको हम डायगोनल बोलते हैं। तो ये हो गया डायगोनल डब्ल्यू वाई। अब देखो एंगल एक्स का अपोजिट कौन सा है बताओ, वाई तो नहीं है तो बाजू वाला है, डब्ल्यू भी बाजू वाला है, हाँ जेड इसके अपोजिट में है। तो एक लाइन जो एक्स और जेड को जोड़ती है इसको हम बोलते हैं डायगोनल। समझ गए आप डायगोनल क्या होता है? अपोजिट एंगल को, अपोजिट एंगल को या तो अपोजिट एंगल के, अ, वर्टाइसेस को जोड़ने वाले लाइन को हम बोलते हैं डायगोनल। क्लियर? आई होप आप अच्छे से समझ गए हो। चलो भी आगे चलते हैं। अभी हमें लास्ट देखना है क्या है, पॉलीगन। इसके बाद हम अपना Practice set37 कर लेंगे। हाँ एक और बात देखो, यहाँ पर जो Quadrilateral होता है ना, उनके जब सारे एंगल को आप ऐड करोगे तो आंसर आपका आएगा 360 डिग्री। ओके, अगर आपको चेक करना है Quadrilateral है या नहीं, तो उसके सारे एंगल का अगर मेजरमेंट आपको दिया है, ऐड करो, उनका आंसर आएगा 360 डिग्री। ठीक है, चलो ये उतना आपको अभी ध्यान में रखना नहीं है, जब हम आगे करेंगे ना आपको अच्छे से समझ जाएगा। ओके, अब देखो हम देखते हैं पॉलीगन। पॉलीगन क्या होता है, देखो यहाँ पर आपको बताया गया है पॉलीगन। देखो नीचे, triangles, quadrilaterals, pentagons and other closed figures with more than 5 sides are called polygon. क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि ट्रायंगल, Quadrilateral, पेंटागन या तो कोई भी साइड, कोई सॉरी कोई भी फिगर जिनके 5 से ज्यादा साइड रहते हैं, मोर देन 5 साइड, 5 से ज्यादा साइड रहते हैं, उनको हम बोलते हैं पॉलीगन। देखो पॉलीगन में वैसे 3 या उससे ज्यादा साइड वाले को हम पॉलीगन बोलते हैं, कम से कम 3 साइड रहनी चाहिए कोई भी फिगर के, लेकिन आपके बुक में 5 या उससे ज्यादा बोला गया तो हम यही पकड़ के चलते हैं। तो देखो अब 5 या उससे ज्यादा मतलब क्या, 5 6 7 8 9 10 कितनी भी साइड हो सकती है, 5 से ज्यादा वाले को सबको हम पॉलीगन कंसिडर करते हैं, 5 या उससे ज्यादा। ओके, क्लियर हो गया। अब देखो ये आपको एक फिगर दिया गया है, इसमें क्या है, देखो यहाँ पे 1 2 3 4 5, 5 साइड दी गई है, तो ये क्या है, पॉलीगन है एक। ओके, तो 5 या उससे ज्यादा आपके बुक में जितने भी फिगर दिए गए आप समझ लो वो पॉलीगन है। क्लियर? चलो अभी आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पर तो हमारा ये कंप्लीट हो गया है, अ, जो हमने कंसेप्ट पूरा देख लिया Quadrilateral का, पॉलीगन भी देख लिया है। अब हम एक एक्सरसाइज कर लेते हैं, प्रैक्टिस सेट कर लेते हैं 37। इसमें देखो आपको कुछ बताया गया है, क्या है, observe the figures below and find their names. क्या बोल रहे हैं, ये जो फिगर हमें नीचे दिया गया है इनको ऑब्जर्व करो और इनका नाम ढूंढो, ठीक है, नाम पता करो। तो हम देखते हैं, पता लगाते हैं क्या नाम है इनका। देखो सबसे पहला फिगर ये आपको जो दिया गया है ये क्या है, ये फिगर को हम बोलते हैं पेंटागन। क्या बोलते हैं हम इसको, हम पेंट पेंटागन बोलते हैं, ठीक है? क्यों हम पेंटागन इसे बोलते हैं? देखो पेंटागन मतलब होता है कि ऐसा फिगर जिसके पास पाँच साइड हो, पाँच एंगल हो। तो इसमें देखो one two three four five, पाँच साइड है ना, तो इसके लिए हम इसको पेंटागन बोलते हैं। देखो इसका जो नाम है ना, इसी से पता चलता है। देखो पेंटा मतलब होता है क्या? पेंटा मतलब फाइव, ठीक है, और गॉन क्या डिनोट करता है? एंगल। इसके लिए हम इसको पेंटागन बोलते हैं। लेकिन हमने अभी एक चीज पढ़ी थी पीछे, पॉलीगन क्या होता है? पॉलीगन मतलब कि कोई भी फिगर जिसका पाँच या उससे ज्यादा साइड हो उसको हम पॉलीगन बोलते हैं। मतलब कि एक टाइप का पॉलीगन भी हो गया, तो आप यहां पे लिख सकते हो पॉलीगन विथ फाइव साइड्स। ओके, इस तरीके से भी आप लिख सकते हो कि polygon with five sides. Pentagon तो इसका नाम ही है, एक दूसरा भी आप पॉलीगन विथ फाइव साइड्स भी लिख सकते हो। अब सेकंड फिगर की तरफ आते हैं। सेकंड आपको क्या दिया गया है? देखो ये फिगर है, इसको आप क्या बोलोगे? ये फिगर का नाम क्या है? इसको हम हेक्सागन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हेक्सागन। इसको हम हेक्सागन क्यों बोलते हैं मैं आपको बताता हूं। पहले हम इसका नाम लिख देते हैं हेक्सागन। देखो हेक्सागन इसको इसके लिए बोलते हैं, हेक्सागन मतलब कि कोई ऐसा फिगर जिसके पास छह साइड हो और छह एंगल हो, उसको हम हेक्सागन बोलते हैं। तो अगर यहां पर आप देखोगे कितने साइड है, देखो one two three four five six, six side है ना। तो देखो हेक्सा मतलब क्या होता है? सिक्स, गन मतलब एंगल, मतलब कि इसके पास सिक्स एंगल भी है। ओके क्लियर। लेकिन इसको हम क्या और बोल सकते हैं? पॉलीगन विथ सिक्स साइड्स। हमने देखा ना कि पांच या उससे ज्यादा साइड जो फिगर के पास हो उसको हम पॉलीगन बोल सकते हैं। तो हम यहां पर लिख सकते हैं, एक और नाम इसका दे सकते हैं, क्या रहेगा? पॉलीगन विथ सिक्स साइड्स, ये नाम भी हम इसको दे सकते हैं। क्लियर। अब चलते हैं हम अपने थर्ड फिगर की तरफ। थर्ड में आपको क्या दिया गया है, यहां पर देखो, इसको आप क्या बोलोगे? ये फिगर का नाम है हेप्टागन। क्या नाम है इसका? हेप्टागन। तो हम यहां पे लिख सकते हैं हेप्टागन। ओके, तो देखो इसको हेप्टागन क्यों बोल रहे हैं? हेप्टागन का मतलब होता है कि एक ऐसा फिगर जिसके पास सात साइड और सात एंगल हो, उसको हम हेप्टागन बोलते हैं। तो देखो इसमें सात साइड है क्या? देखते हैं, one two three four five six seven, सात साइड है और सात एंगल भी है, इसके लिए इसको हम हेप्टागन बोलते हैं। देखो हेप्टा मतलब सेवन, गन मतलब एंगल। ओके, तो हम यहाँ पर लिख, लिख देते हैं। देखो हमने क्या पढ़ा था अभी तक, हम जो लिखते आ रहे हैं वही मैं वापस लिखने जा रहा था कि कोई भी फिगर जिसके पास पांच या उससे ज्यादा साइड हो उसको हम पॉलीगन भी बोल सकते हैं। तो हम यहां पर लिख सकते हैं कि पॉलीगन Polygon with with seven sides. Okay, हम ऐसे भी लिख सकते हैं। क्लियर? अब आते हैं हम फोर्थ फिगर की तरफ। फोर्थ फिगर में हमें क्या दिया गया है, देखो यहाँ पर इसके कितने साइड है, one two three four five six seven eight, eight side है। तो ऐसे फिगर को हम क्या बोलते हैं, ऑक्टागन। क्या बोलते हैं, ऑक्टागन। यहाँ पे लिखते हैं हम ऑक्टागन। देखो हम ऑक्टागन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ऐसा फिगर जिसके पास आठ साइड आठ एंगल हो उसको हम ऑक्टागन बोलते हैं। क्लियर? ठीक है, ऑक्टा मतलब होता है आठ, एंगल मतलब एंगल। तो हम इसको और कौन से नाम से बुला सकते हैं, इसको हम polygon with, with eight sides बोल सकते हैं। ओके, क्योंकि हमने पढ़ा था ना अभी, देखो पीछे इधर ही पढ़े थे ना कि ऐसा फिगर जिसके पास पांच या उससे ज्यादा साइड्स हो उसको हम बोलते हैं, उसको हम पॉलीगन बोलते हैं। ठीक है, तो देखो यहां पर हम लिख सकते हैं, एक और नाम इसका दे सकते हैं, polygon, polygon with eight, with eight sides. ठीक है, ऐसे भी आप इसको नाम दे सकते हो। क्लियर? यहाँ पे देखो मैंने लिखा पॉलीगन विथ एट साइड्स। तो यहाँ पर हमारा Practice set 37 कंप्लीट हो गया। यहाँ पर मेन आप, मैं, मैंने आपको Quadrilateral के बारे में, पॉलीगन के बारे में समझाया है। ठीक है, वो आप अच्छे से समझ लो, ये आप तो कर ही लोगे। इसके बाद हम जो प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं, Practice set 38, ये मेन है, ये आपको अच्छे से समझना है, अच्छे से करना है। एग्जाम में इससे क्वेश्चन बहुत ज्यादा आते हैं। ओके, ठीक है, तो हम यहाँ पर आज का वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.